जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आप लोग सुन रहे होंगे, यूएसएसआर यानी कि रशिया, जो कि पहले एक बहुत बड़ी कंट्री हुआ करता था, दिसंबर 1991 में इसका डिसइंटीग्रेशन हो गया, विखंडन हो गया, टूट गया ये 15 देशों में। तो आज की डेट में रशिया अटैक करने वाला है यूक्रेन पे। तो गाइस स्वागत है आप सभी का ixamBee में, और यहां पर आज हम लोग एनालिसिस करेंगे कि कैसे यूएसएसआर यानी कि जो रशिया है, जो नया नाम है यूएसएसआर का, जो रशिया है, ये पर्टिकुलरली यूक्रेन पे इतना एग्रेसिव कैसे हो गया। कभी तो ये एक तरीके से प्रो यूक्रेन था और आज की डेट में ये अगेंस्ट हो चुका है। आपने न्यूज में सुना ही होगा कि बॉर्डर में लगा दी गई है रशिया की तरफ से सारी की सारी अपनी फोर्सेस, बहुत ज्यादा एक तरीके से मास आर्मी वहां पे डिप्लॉय कर दी गई है। तो आज हम लोग जानेंगे क्या रीजन थे इनके पीछे, कैसे रशिया आज की डेट में अगेंस्ट हो चुका है यूक्रेन के और क्या चाहता है और क्या डिमांड्स है। तो गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या हो सकती है कि आपको लोकेशन जाननी है, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोगों ने पढ़ना है, तो हम लोगों को जानना है कि यहाँ पे लोकेशंस क्या है। तो ये एशिया का मैप है, एशिया का ये ऊपर वाला जो पार्ट है ये आपका नॉर्दर्न एशिया, ठीक है। नॉर्दर्न एशिया में बेसिकली आपको साइबेरिया और रशिया देखने को मिलेगा। This part Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Afghanistan is the part of Central Asia. This is the part of Southern Asia. This is the part of South East Asia. This is Eastern Asia and this is the Western Asia. तो यहां पे आपको नॉर्दर्न एशिया के बगल में दिस इज द रशिया, यहां पे आपको रशिया देखने को मिलेगा। और ये कुछ पार्ट इसमें ऐसे भी होते हैं जहां पे आपको बेसिकली साइबेरिया भी मिलेगा। साइबेरिया क्या है? Siberia is the upper part of Russia. ये आपको यहाँ पे समझना बहुत जरूरी है। यहाँ पे आपको यूक्रेन कहीं देखने को मिलेगा, दैट इज द यूक्रेन कहीं देखने को मिलता है। और यहाँ पे आज की डेट में रशिया डिसइंटीग्रेट, रशिया क्या कर रहा है, एक तरीके से अटैक करने वाला है। आज की डेट में बोला गया था। अब मैं इसके पीछे आपको बताऊंगा कि पर्टिकुलरली क्या-क्या बोला गया है और कैसे कैसे ये चीजें आगे चली थी। तो ये आपने मैप समझना है, ये आपका एशिया का मैप है और रशिया का वो पार्ट जो यूरोप में आता है उसे हम यूरेशिया कहते हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले भारत की सरकार ने जो हमारी एम्बेसी है, ठीक है, जो हर देश के एक राजदूत होते हैं ना, वो दूसरे देश में जाकर बैठते हैं, वहां पे उनकी क्या होती है, एम्बेसी होती है, ऑफिस होता है, ताकि उस देश में जो हमारे नागरिक रह रहे हैं उनकी हम लोग हेल्प कर रहे हैं। तो भारतीय सरकार की तरफ से एक एडवाइजरी जारी करी है जिसमें यह बोला गया कि जो भी स्टूडेंट, हमारे यहाँ से बहुत स्टूडेंट्स वहां पे पढ़ने जाते हैं, तो हमारे जो भी स्टूडेंट्स वहां पर हैं, जो भी उनकी फैमिलीज हैं, जो भी वहां पर रह रहे हैं, तो उनको जल्दी से जल्दी बोला गया है कि आप भारत में आ जाएं और आप लोग विद इन द यूक्रेन में ट्रेवल ना करें, आपकी जान को खतरा हो सकता है और आप लोग अभी नियरेस्ट जो आपका ऑफिस है कीव में, Kyiv is the capital of Ukraine, तो वहां पर जाकर रिपोर्ट करें, अपने बारे में बताएं ताकि हम आपको इवैक्यूएट कर पाए आगे जाकर अगर रशिया अटैक करता है यूक्रेन पर। तो ये कुछ इस टाइप की आपको एडवाइजरी जारी करी है भारतीय सरकार ने यूक्रेन में रहने वाले भारतीय नागरिकों पर। ओके, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या सिर्फ भारत ने जारी करी है ऐसी एडवाइजरी? नहीं, भारत ने तो बहुत बाद में करी है, भारत से पहले भी अन्य देशों ने जारी कर दी है एडवाइजरी अपने अपने नागरिकों के लिए कि आप लोग जो भी यूक्रेन में रह रहे हो आप लोग वापस में आ जाओ। जैसे कि आपको न्यूजीलैंड में देखने को मिलेगा, तो न्यूजीलैंड बेसिकली यहाँ पे एडवाइस करता है न्यूजीलैंडर्स को कि आप इमीडिएटली लीव कर दो यहाँ पे, ठीक है, और कमर्शियल फ्लाइट आपको दी जाएगी, आप अपने घर तक सेफली आ पाओगे। तो यहाँ पे ऐसा बोला गया है कुवैत के द्वारा भी कि कुवैत के जो सिटीजन्स है आप लोग पर्टिकुलरली क्या करें कि आप अपने जो वहां पर हमारा ऑफिस है जो होता है एक तरीके से एम्बेसी, वहां पर जाकर रिपोर्ट करें और हम आपकी फ्लाइट को शेड्यूल करेंगे। सऊदी अरेबिया ने भी बेसिकली यही कंसर्न किया है कि आपको वहां से निकालना है हमने, तो इसलिए आप हमारी जो एम्बेसी है उसके टच में रहेंगे। तो यहाँ पे कई कंट्रीज आप लोग सोचते होंगे कि इंडिया ने पहले इसको इतना सीरियस नहीं लिया, इंडिया पहले चाहता था कि ठीक है ये जो मामला है सुलझ जाए, थोड़ा अभी रशिया नरम पड़ जाए। रशिया की कुछ डिमांड थी, रशिया बेसिकली बोलता है कि हम बात करने के लिए अभी भी तैयार है, डिप्लोमेटिक टाइज हम लोग अभी भी कर लेंगे, ठीक है, ऐसा नहीं है कि हम लोग यूक्रेन के बहुत बड़े दुश्मन हैं। क्या थी उसके पीछे वजह मैं आपको बताऊंगा। NATO is the big problem, NATO एक सबसे मेन मुद्दा है रशिया का कि नेटो हटा दो और हम लोग यूक्रेन को छोड़ देंगे। अब नेटो क्या है मैं आपको बताऊंगा आगे। तो जर्मनी ने भी यहाँ पे ऐसे बोला है कि जर्मन्स को यहाँ से निकलना चाहिए, और इन्होंने ये जानकारी ट्विटर में दी थी कि यहाँ पे जो हालत है बहुत ही ज्यादा खराब हो चुके हैं और जर्मनी को यहाँ से, जर्मनी जो यहाँ पर नागरिक हैं उनको यहाँ से निकल जाना चाहिए। नीदरलैंड का भी यही है, बेल्जियम का भी यही है और स्वीडन का भी यही है। और ये लोग अपने नागरिकों को जल्दी से जल्दी, जितने भी नागरिक हैं जो कि वहां पर रिसाइड करते हैं, जो कि रहते हैं, उनको ये बोलते हैं कि आप जल्दी से जल्दी अपने देश की एम्बेसी में जाएं, रिपोर्ट करें, और अगर आपको फ्लाइट नहीं मिलती है तो बेसिकली हम आपकी फ्लाइट अरेंज कराएंगे और आप कहीं और विद इन यूक्रेन भी ट्रैवल नहीं करिए। अब ये एडवाइजरी जारी करने के पीछे रीजन क्या है? अब ये रीजन यहां पर ये आता है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि अभी आज की डेट में लोग पैनिक कर रहे हैं। पैनिक क्यों कर रहे हैं? आपको पता है जब भी युद्ध जैसी स्थिति आती है तो युद्ध जैसी स्थिति में क्या होता है कि सैनिक की तो डेथ होती है, सैनिक तो शहीद होता ही है, साथ में उसके साथ साथ जो नागरिक हैं जो कि बेकसूर होते हैं उनकी भी डेथ होती है, उनकी फैमिलीज में कई लोग इंजर्ड होते हैं, काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स आती है, इकोनॉमी बहुत डाउन चल जाती है। तो किसी दो देशों के बीच में जो लड़ाई होती है वो लड़ाई दो देशों के बीच में नहीं होती है, वहां पे दो नागरिकों के बीच में भी होती है, वो नागरिक जिनकी कोई गलती नहीं होती है। तो यहाँ पे this is Ukraine, ये आपको यूक्रेन का बॉर्डर देखने को मिलेगा, this is the Ukraine border. Okay, अब यूक्रेन बॉर्डर से पोलैंड जुड़ता है, ठीक है, यहाँ पे आपको स्लोवेकिया मिलेगा, हंगरी मिलेगा, रोमानिया मिलेगा। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, लोग यहाँ से पैनिक कर रहे हैं। लोग पर्टिकुलरली पोलैंड ने क्या करा, पोलैंड ने अभी थोड़े टाइम के लिए यूक्रेन का जो बॉर्डर है वो ओपन कर दिया कि आप लोग यहाँ पे आ सकते हो। तो लोग बेसिकली क्या कर रहे हैं कि पोलैंड चले जा रहे हैं। तो अब यहाँ पे पोलैंड कुछ दिनों बाद ये भी बंद कर देगा, जब उसे लगेगा कि बहुत ज्यादा लोग यहाँ पे आ चुके हैं तो पोलैंड भी यहाँ से बॉर्डर बंद कर देगा। और लोग, कई लोग यहाँ पे रोमानिया जा रहे हैं, हंगरी जा रहे हैं, स्लोवेनिया जा रहे हैं, क्योंकि लोग पैनिक कर रहे हैं, क्योंकि उनको फ्लाइट तो मिल नहीं रही है, क्योंकि टाइम लगता है, अभी फ्लाइट बुक करेंगे उसके बाद वहां पे आप जाओगे, दो दिन बाद फ्लाइट आएगी, दो दिन का दो दिन का एक तरीके से यहाँ पे टाइम भी नहीं है, क्या पता रशिया आज अटैक कर दे, क्योंकि क्योंकि यूएसए ने क्या बोला है, यूएसए ने बोला है कि पर्टिकुलरली फरवरी 16 को अटैक हो सकता है, यहाँ पे अटैक कर सकता है। ओके, तो यहाँ पे यूक्रेन क्या बोलता है, यूक्रेन के प्रेसिडेंट आपको मैं बताता हूँ, जैसे भारत में कपिल शर्मा शो है तो एक तरीके से वो बहुत बड़े कॉमेडियन है, तो यूक्रेन में भी ऐसे होता है कि वहां पे किसी बड़ी जो पार्टी थी उसको मेजोरिटी मिलती है नहीं, तो वहां पे एक बहुत बड़े कॉमेडियन थे, उनको प्रेसिडेंट इवेंचुअली वो बन जाते हैं। तो यहाँ पे प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, ये कॉमेडियन थे बहुत बड़े। तो इन्होंने बोला कि ठीक है यूएसए हम पे अटैक करेगा 16 फरवरी को, लेकिन हम इसको एज अ यूनिटी डे मनाएंगे, हम लोग साथ में खड़े रहेंगे। हालांकि डर ये लोग बहुत रहे, रातों को नींद नहीं आ रही इन लोगों को। लेकिन इसके बाद इनका एक और स्टेटमेंट आता है, स्टेटमेंट ये आता है कि मैं तो इसको मजाक कर रहा था, एज अ जोकिंग वे में कह रहा था, एज अ किडिंग बोल रहा था। तो ये अपने ही स्टेटमेंट से एक तरीके से क्या हो जाते हैं, पलट जाते हैं। हालांकि ये इस स्टेटमेंट में ये बोलते हैं कि हम लोग एज अ यूनिटी डे मनाएंगे क्योंकि रशिया हम पे अटैक कर रहा है, तो हम उसको एकता यानी कि हम उसको यूनिटी दिखाएंगे और 16 फरवरी को एज अ यूनिटी डे मनाएंगे। लेकिन बाद में जब इनको पता चला कि रशिया रियली में कर सकता है, क्योंकि इनको लग नहीं रहा था कि रशिया करेगा, जब रशिया ने अपने ट्रूप्स को डिप्लॉय करा उसके बाद थोड़ा ये क्या हो गए, इनके प्रति नरम हुए। तो यहाँ पे आप देख रहे हो एनडीटीवी के बहुत सारे आर्टिकल्स ऐसे हैं जिसमें ये बताया गया है कि रियली रशिया ने यूक्रेन के बॉर्डर में अपनी जो सारी मिसाइल्स हैं उसको डिप्लॉय कर दिया है, वन लाख सोल्जर्स को उनके बॉर्डर पे डिप्लॉय कर चुका है और ये कभी भी यूक्रेन पर 16 फरवरी में अटैक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि Russia is ready for attack for Ukraine, जो कि फ्रांस ने भी बोला है। देखिए फ्रांस ने ना पहले इसको माना नहीं था कि रशिया कभी भी यूक्रेन पे अटैक करेगा, ये नहीं मानते थे, लेकिन रशिया ने भी एडमिट कर दिया है, क्योंकि सबसे पहले एडमिट करा था यूएसए ने। यूएसए ने ही 16 फरवरी की डेट बताई थी कि 16 फरवरी को जो रशिया है वो अटैक कर सकता है यूक्रेन को। उसके बाद फ्रांस ने भी इस चीज को माना है कि हाँ ये अटैक हो सकता है। अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे क्या बोलते हैं पर्टिकुलरली कि Russia is ready to strike for foreign sub. अब यहाँ पे रशिया क्या बोलता है कि ठीक है, जो हमारा ब्लैक सी वाला, जो हमारा इंडियन, जो हमारा क्या है पर्टिकुलर टेरिटरी है, जो हमारा रशियन टेरिटरी है, अगर इस पानी के अंतर्गत जो वाटर टेरिटरी है उस पानी के अंतर्गत अगर यूएस की शिप, सबमरीन बेसिकली शिप, कोई भी नेवल सपोर्ट अगर यूक्रेन को देने के लिए हमारी वाटर बॉडी में घुसता है तो हमारी सबमरीन उसको बिना वार्निंग के डुबा देगी और वहीं पर ही खत्म कर देगी। इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी अगर हमारे अगर हमारे अगेंस्ट कोई एक्शन लेता है तो। तो यहाँ पे रशिया ने खुल्लम क्या कर दिया एक तरीके से खुलेआम चैलेंज कर दिया इस चीज को। अब यहाँ पे लेटेस्ट सैटेलाइट इमेजेस देख सकते हो आप, तो यहाँ पे रशिया ने पर्टिकुलरली क्या कर दिया है, बॉर्डर के आसपास अपने जो भी उनके मिग जैसे 21 है, 17 है, उसको डिप्लॉय कर दिया है। अब होगा क्या कि इसको वापस ले जाने में बहुत ज्यादा पैसा लगता है, क्योंकि अब आपने एक बार कोई चीज को फ्रंट फुट में ला दिया, अब आप उसे बैक फुट में लाओगे तो पैसा डबल खर्चा होता है। तो यहाँ पे या तो वो अटैक करेंगे, लेकिन रशिया यहाँ पे ये बोल रहा है कि हम लोग डील करने को तैयार है। अब रशिया की डिमांड यहाँ पे क्या क्या है, रशिया क्यों इस चीज को क्या कर रहा है, प्रोवोक कर रहा है कि मैं यूक्रेन पे अटैक करूंगा। देखिए सबसे पहले रशिया ये बोलता है, जो डिमांड करता है नाटो से कि भाई जो आपकी मिलिट्री एक्टिविटीज हैं, जो आपकी मिलिट्री एक्टिविटीज हैं वो आप ईस्टर्न यूरोप में नहीं करोगे। ईस्टर्न यूरोप देखिए ये यूरोप का मैप है, ये यूरोप का ईस्टर्न वाला एरिया कौन सा है, ये वाला एरिया, ठीक है। यहाँ पे आपको Romania, Poland, Lithuania, Latvia, Estonia, ये कौन सा है, बाल्टिक नेशन है, क्योंकि यहाँ पे बाल्टिक सी है, तो that is Estonia, Latvia, Lithuania. यहाँ पे फिनलैंड में, यहाँ पर अपनी कोई भी एक्टिविटीज नहीं करोगे, यहाँ की कंट्रीज को आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे, ऐसा यू रशिया मानता है, ठीक है। अब रशिया ये बोलता है कि आप लोग यूक्रेन को नेटो में कभी भी नहीं करोगे। नेटो क्या है, non alignment, north alignment treaty organisation, 1949 में इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी। यूएसए इसका एक तरीके से एस्टेब्लिशमेंट यूएसए ने करी थी, ओके, यूएसए ने करी थी, इसीलिए एक तरीके से रशिया यहाँ पे चिढ़ता है इन चीजों से। तो यहाँ पे नेटो को बोला गया है कि आप यूक्रेन को कभी भी एडमिट मत करो। दूसरी चीज यहाँ पे ये लोग मांगते हैं कि लीगल गारंटी चाहिए हमको कि आप लोग इन फ्यूचर कभी भी यूक्रेन को एडमिट नहीं करोगे। अब यहाँ पर ये बोलते हैं वेस्ट में, वेस्ट का मतलब है कनाडा, वेस्ट का मतलब है आपका पर्टिकुलर वेस्टर्न कंट्रीज, यूएसए बहुत सुपर पावर है। तो यहाँ पे लीगल गारंटी मांगते हैं कि यूक्रेन को आप कभी भी नेटो में नहीं लाओगे। नेटो क्या होता है, नेटो में ना पर्टिकुलरली आपको 27 कंट्रीज देखने को मिल जाएगी, उसमें से आपको कुछ यूरोपियन कंट्रीज भी हैं, यूक्रेन भी है उसमें। तो नेटो एक क्या है, आर्मी का एक तरीके से सभी देशों ने एक आर्मी बनाई है और वहां पे उन्होंने ये बोला कि अगर हम में से 27 देशों में से किसी एक देश पे अटैक होगा तो नेटो की जो आर्मी है पूरी की पूरी आर्मी वो उस देश पे अटैक कर देगी। तो यहाँ पे रशिया डरता है इन चीजों से। तो रशिया ये बोलता है कि आप यूक्रेन को नेटो से हटा दो, ठीक है। नेटो से हटाने के बाद हमको लीगल गारंटी चाहिए। अब यूएसए लीगल गारंटी नहीं देगा, क्यों नहीं देगा? क्योंकि इन फ्यूचर ये हो सकता है कि जो बाकी कंट्रीज है वो भी ये बोले कि हमको इस कंट्री का, इस कंट्री को हटाओ, हमें लीगल गारंटी चाहिए। क्योंकि अब ऐसा है कि कल के दिन पाकिस्तान डिमांड कर देगा कि जो इंडिया है आप इंडिया को यूएन से हटा दो और हमें लीगल गारंटी चाहिए कि इंडिया कभी वापस एंटर नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं हो पाएगा इन फ्यूचर। यूएस ने बोला है कि हम लीगल गारंटी नहीं देंगे, ठीक है। अब यहां पर इन्होंने ये बोला है कि आप यूएस को, यूएस को ये बोला है कि आप न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट यानी कि कभी भी आप न्यूक्लियर का यूज नहीं करेंगे यूरोप में। दूसरा यहाँ पे ये बोलते हैं यूएस को कि आप जो भी आपके नेटो मेंबर्स हैं, जैसे कि पोलैंड हो गया, एस्टोनिया हो गया, लातविया हो गया, स्लोवेनिया हो गया, हंगरी हो गया, लिथुनिया हो गया, इसको आप कोई भी फोर्सेस की सप्लाई नहीं करोगे, आप इसको आर्म्स नहीं दोगे, क्योंकि यूएसए क्या करता है, इनको आर्म्स बेचता है।
अब बात वही है कि आप डर अगर इनको दिखाओगे तभी तो वो हथियार लेंगे। तो यहाँ पे बेसिकली यही होता है कि ये जो यूएस होता है पहले इनको डर दिखाता है कि आपको रशिया अटैक करेगा, और रशिया के अटैक से बचने के लिए ये कंट्रीज क्या करती हैं, यूएसए से हथियार खरीदती हैं। अब यूएसए क्या है, सबसे बड़ा आर्म्स डीलर है। अब आर्म्स डीलर को सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि उसको दिखाना है कि डर कहां कहां पर है। तो अगर डर नहीं दिखाएगा तो हथियार कोई नहीं लेगा। तो यहाँ पे जो रशिया डिमांड है, रशिया की डिमांड क्या है कि जो नाटो के सेक्रेटरी जनरल है, ठीक है, जेन्स स्टोल्टेनबर्ग, तो ये यहां पर ये बोलते हैं कि जो यूक्रेन है, जो यूक्रेन को लाना है या नहीं लाना है, वो यूक्रेन जो पर्टिकुलरली यूक्रेन को हम लाएंगे या नहीं लाएंगे, जो उनका जो रिप्लाई कराया उन्होंने, वो ये बोलते हैं कि रशिया के पास कोई वीटो नहीं है, कोई राइट नहीं है कि वो इसको प्रोटेस्ट कर सके कि यूक्रेन को नाटो का सदस्य बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए, क्योंकि यूक्रेन एक अलग कंट्री है, रशिया एक अलग कंट्री है, और रशिया को कभी भी यूक्रेन के इंटरनल मैटर पे इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, ऐसा नेटो के सेक्रेटरी जनरल जॉन स्टोल्टेनबर्ग ने बोला है। तो यहाँ पे आपने इस चीज को ध्यान देना है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि यूएस क्योंकि इनको आर्म्स बेचता है, तो रशिया ने बोला है कि आप इनको आर्म्स नहीं बेचोगे इन कंट्रीज को। कौन सी कंट्रीज को? यूरोपियन कंट्रीज को। आप वेस्ट में रहते हो, आप अपने वेस्ट के और कंट्रीज से जाकर क्या करिए, एग्रीमेंट करिए। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, एस्टोनिया, लैटविया और लिथुनिया, ठीक है। ये है बाल्टिक सी। बाल्टिक सी यहाँ पे होने के कारण इसको हम बोलते हैं बाल्टिक नेशन। तो यहाँ पे ध्यान देना कि ये तीन है, कभी आपको यहाँ पे एक और दे देता है कोई और नेशन और बोलता है कि which of this is not the Baltic nation, तो कई बार एग्जाम्स में आता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है यूरोप का मैप। तो यहाँ पे किस प्रकार से रशिया की कुछ डिमांड्स थी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यूक्रेन के पीछे पड़ा हुआ है कि आप इसको नेटो से हटा दीजिए, आप कभी भी आप यूएस को बोला है कि आप आर्म्स नहीं बेचोगे और कभी भी किसको, यूरोप की कुछ कंट्रीज को, और यहाँ पर इन्होंने बोला है कि आप ये जो नेटो है, नेटो के सारे के सारी जो कार्रवाई है वो कभी भी ईस्टर्न यूरोप में नहीं होनी चाहिए। और अगर ये सब हो जाता है तो रशिया यूक्रेन पे अटैक नहीं करेगा, जो कि आज की डेट बोली गई है। और आगे क्या होता है मैं आपको आने वाले वीडियोस में बताऊंगा। आपको इस प्रकार की कौन सी और वीडियो चाहिए आप मुझे बता सकते हो कमेंट में। तब तक के लिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। जय हिंद गाइस।